हमने अध्याय दो के पहले भाग में मनोविज्ञान की विधियों पर हम चर्चा कर रहे थे। भाग दो के अंदर भी हम मनोविज्ञान की विधियों पर ही चर्चा करेंगे और उससे अगला जो पार्ट हमारे पास आता है वो है परिवर्त्य का संप्रत्यय, यानी कंसेप्ट ऑफ वेरिएबल्स। जो वेरिएबल्स है वो एक ऐसा उद्दीपक है या जिसको हम स्टिमुलस कहते हैं या जो घटना है जो बदलती रहती है, अर्थात भिन्न भिन्न मानक मान होते हैं, उनकी वैल्यूज़ बदलती रहती है और इन वेरिएबल्स का मापन भी किया जा सकता है। तो ये जो परिवर्त्य हैं दो प्रकार के होते हैं। एक है अनाश्रित परिवर्त्य, इंडिपेंडेंट वेरिएबल। ये वो वेरिएबल होता है, परिवर्त्य होता है जिसको अनुसंधानकर्ता नियंत्रित कर सकता है, उसको घटा भी सकता है, उसको बढ़ा भी सकता है। दूसरा होता है हमारे पास आश्रित परिवर्त्य, डिपेंडेंट वेरिएबल। ये ऐसा व्यवहार है जो अनाश्रित परिवर्त्य में जो का जो प्रभाव है वो हमारे प्रेक्षण पर किस प्रकार से आता है, यानी कि जो हमने इंडिपेंडेंट वेरिएबल पे बदलाव किया तो उसका व्यवहार पर क्या प्रभाव पड़ा, ये हमारे पास डिपेंडेंट वेरिएबल है। तो आश्रित परिवर्त्य जो का जो गोचर है वो यह बताता है कि अनुसंधानकर्ता व्याख्या करता है उसकी और अनाश्रित परिवर्त्य में परिवर्तन करके उसके प्रभाव को देखना चाहता है, यही अनुसंधान है। उसके बाद प्रायोगिक एवं नियंत्रित समूह, ये दूसरा एस्पेक्ट हमारे पास आता है। इसके अंदर जो हमने पार्टिसिपेंट्स को लिया है उसको हम दो भागों में बांटते हैं। एक प्रायोगिक समूह, वह समूह होता है जिसमें सदस्यों को अनाश्रित परिवर्त्य प्रहसन के लिए प्रस्तुत किया जाता है, यानी ये एक्सपेरिमेंटल जो ग्रुप है इसको हम इंडिपेंडेंट वेरिएबल देते हैं। दूसरा है नियंत्रित समूह जिसको हम इंडिपेंडेंट वेरिएबल नहीं देते हैं। तो इन दोनों की फिर हम तुलनात्मक अध्ययन करते हैं। तो इस प्रकार से प्रायोगिक और नियंत्रित ये भी समूह के अंदर जो सहभागी हैं, जो पार्टिसिपेंट्स हैं, इनका जो हम सिलेक्शन करते हैं वो रैंडमली करते हैं। रैंडमली का मतलब है इनका जो वितरण है वो किसी नियम से नहीं होता और उसके अंदर जैसे लिंग है, योग्यता है, कोई भी जो रूप है वो समान रूप से वितरित होता है दोनों ग्रुप्स के अंदर, उसके अंदर कोई अंतर नहीं होता है।
तो एक समूह के अंदर जो चयनित हैं उनके सब के एक सिलेक्शन होने की, चयनित होने की संभावना एक समान रहती है। तो इसलिए हम इसके अंदर रैंडम वितरण से ही समूहों का, का जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनको हम निर्धारित करते हैं। उसके बाद आता है हमारे पास बाह्य परिवर्तियों पर नियंत्रण। मनोविज्ञान में एक बहुत आवश्यक है कि जब भी हम कोई अनुसंधान करते हैं तो अनुसंधान के लिए हमें बहुत से बाह्य कारकों को नियंत्रण करना पड़ता है। जैसे मान लीजिए कि बाहर शोर बहुत अधिक हो रहा है या तापमान बहुत अधिक है, तो वहाँ पर जो पार्टिसिपेंट है वो एक इंडिपेंडेंटली, मतलब बिना किसी भी अवरोध के अपने उत्तर नहीं दे सकता। इसलिए ऐसे कारकों को हमें नियंत्रित करना पड़ता है। जैसे ध्वनिरोधी जो स्थान है वहाँ पर प्रयोग किया जाए या वातानुकूलित वातावरण के अंदर प्रयोग किया जाए। और इस तरीके से हम अगर सारे कारक हम नियंत्रण नहीं कर सकते तो कम से कम जितनी देर प्रयोग चलता है उस प्रयोग के समय में एक ही जैसी परिस्थिति रहनी चाहिए। तो इस प्रकार से जब ऐसी परिस्थिति पैदा की जाती है तो हमें सबसे अच्छा प्रदत्त इकट्ठा करने का मौका मिलता है। उसके बाद आता है हमारे पास प्रयोगिक विधि की त्रुटियाँ, यानी इसकी आलोचना। प्रयोग विधि के अंदर सबसे बात यह है कि जितने हमारे पास कारक हैं जो व्यवहार को प्रभावित करते हैं उनका पूर्वानुमान नहीं हो सकता, और दूसरा उसके ऊपर पूर्ण तरीके से नियंत्रण नहीं हो सकता। तो ऐसे परिणाम हो सकते हैं जो वास्तविक परिस्थिति के अनुकूलन नहीं होती, तो इसलिए हमें उससे ठीक परिणाम प्राप्त नहीं होते। और ऐसे जो हमें परिणाम प्राप्त होते हैं इसको हम निम्न बाह्य वैधता कहते हैं। प्रत्येक कारण का और उसका प्रभाव जैसा अध्ययन प्रयोगशाला के अंदर नहीं किया जा सकता। जैसे मान लीजिए कि बच्चों का की पौष्टिकता, उनका न्यूट्रिशनल लेवल और उन बच्चों की बुद्धि यानी उनकी इंटेलिजेंस, इसका अध्ययन प्रयोगशाला में नहीं किया जा सकता। इसके लिए हमें वास्तविक परिस्थितियों में ही जाना होगा।
तो इसलिए जितने भी हमारे पास रेलेवेंट वेरिएबल्स हैं, समस्त जो हमारे पास प्रत्यय हैं, उनको हम कंट्रोल नहीं कर सकते। उसके बाद आता है अक्षेत्र प्रयोग एवं प्रयोग कल्प। अक्षेत्र प्रयोग, जैसा कि नाम बताता है, एक निश्चित क्षेत्र के अंदर स्थान पर ही एक व्यवहार की वास्तविक रूप को देखा जाता है। लेकिन कई परिस्थितियाँ ऐसी होती हैं कि जो प्राकृतिक रूप से जिसका अध्ययन नहीं किया जा सकता, यानी फील्ड एक्सपेरिमेंट हर स्थान पर नहीं किया जा सकता। जैसे छात्रों का मैंने आपको बताया कि अधिगम प्रक्रिया पर अध्ययन के समय का प्रभाव, तो इस केस में हम वास्तव में विद्यालय में ही जाना होगा। लेकिन अगर हम ये चाहते हैं कि वो बच्चे जो किसी सुनामी के कारण अनाथ हो गए हैं, उनकी मनोविज्ञान पर क्या प्रभाव पड़ता है, उसके लिए हमें वास्तविक परिस्थिति में ही जाना होगा। तो कुछ परिस्थितियाँ ऐसी भी होती हैं जिसको हम कुछ फील्ड में और कुछ हम एक्सपेरिमेंट के द्वारा कर सकते हैं, जिसको हम क्वासी एक्सपेरिमेंट्स कहते हैं। जैसा मैंने आपको बताया, इसके अंदर परिवर्त्य ऐसे होते हैं जिनका नियंत्रण प्रयोगशाला में संभव नहीं है, तो हम प्रयोगकल्प विधि का प्रयोग करते हैं। जैसे भूकंप में अनाथ हुए बच्चों पर भूकंप का क्या प्रभाव पड़ता है, उन, तो इसलिए हमें उन्हीं परिस्थितियों के अंदर ही जाना होगा। इसका प्रयोगशाला में इसका अध्ययन नहीं किया जा सकता। इस प्रकार प्रयोग कल्प में एक प्राकृतिक परिवेश, नेचुरल सेटिंग बनाई जाती है। स्वाभाविक रूप से पाए जाने वाले समूहों का उपयोग करके ही हम अनाश्रित प्रत्ययों को मैनिपुलेट कर सकते हैं। प्रायोगिक तथा नियंत्रित समूह का निर्माण किया जाता है, यानी उसके अंदर भी हमें ऐसे बच्चे सेलेक्ट करने होते हैं जिनके ऊपर हम किसी न किसी वेरिएबल को परिवर्तित करते हैं और उसका प्रभाव देखते हैं। अगला आता है हमारे पास सहसंबंधात्मक अनुसंधान, कोरिलेशनल रिसर्च। इसके अंदर हम आम तौर पर दो प्रत्ययों के बीच में क्या संबंध है, जैसे एक प्रत्यय हमारा पास है विद्यार्थियों द्वारा अध्ययन में लगाया गया समय, और दूसरा है उनकी शैक्षिक उपलब्धि, उनकी अचीवमेंट।
तो इस केस में इनका परस्पर क्या संबंध है? अगर एक वेरिएबल बढ़ता है तो दूसरा भी बढ़ता है। जैसे बच्चे अधिक समय लगाते हैं पढ़ने के लिए तो उनका उस, उनका निष्पादन भी अधिक होता है, उनकी नॉलेज भी अधिक होती है। कम लगाते हैं तो कम होती है। तो ऐसे रिलेशनशिप को हम हमेशा धनात्मक कोरिलेशन कहते हैं, पॉजिटिव कोरिलेशन कहते हैं। यहाँ अध्ययन के समय को मैनिपुलेट नहीं करना है, बल्कि केवल उनके परिवर्तियों के मध्य संबंध को जानना चाहते हैं हम। तो इस तरीके से हम दोनों में के साहचर्य एसोसिएशन उनके आपस में क्या है, उनका आपस में संबंध क्या है, यानी दो परिवर्तियों के संबंध को जानना कोरिलेशनल कहलाता है। इसी को सांख्यिकी विधि से कैलकुलेशन करके कोफिशिएंट्स ऑफ कोरिलेशन, सह संबंध गुणांक निकालते हैं, जिसको कोरिलेशनल कोफिशिएंट कहा जाता है। मैं यहाँ आपको बता दूं कि ये नेगेटिव भी हो सकता है, ये कोई भी संबंध नहीं हो, इसकी वैल्यू ज़ीरो भी हो सकती है और पॉजिटिव वन भी हो सकती है। तो जब हम बात करते हैं कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन की, इसकी कम से कम वैल्यू माइनस वन हो सकती है और अधिकतम वैल्यू प्लस वन हो सकती है। तो इस तरीके से हम दो परिवर्तनों के बीच के संबंध का अध्ययन करते हैं। तो पॉजिटिव कोरिलेशन होता है, उसके बाद उसका नेगेटिव कोरिलेशन आता है और उसके साथ जीरो कोरिलेशन भी होता है, यानी एक परिवर्त्य का दूसरे परिवर्त्य के साथ कोई संबंध नहीं होता। उसके बाद आता है हमारे पास सर्वेक्षण अनुसंधान, सर्वे रिसर्च। ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है। जैसे हम ये चाहते हैं कि लोगों का किसी भी चीज़ के बारे में क्या मत है, मान लीजिए जैसे इलेक्शन का टाइम आता है तो हम देखते हैं कि किस राजनीतिक दल की ओर लोगों का रुझान है, तो हम यहाँ पर लोगों के, के हम किसी में लोगों के को मिलते हैं, सर्वे करते हैं, सर्वेक्षण करते हैं। ये विधि बहुत लंबी ज़्यादा पॉपुलेशन के लिए भी प्रयोग में लाई जा सकती है, बहुत अधिक जनसंख्या के लिए भी प्रयोग में लाई जा सकती है। इसी प्रकार से जो अलग-अलग हमारे पास विषय हैं, सामाजिक जो विषय हैं, जैसे मान लीजिए परिवार नियोजन है, पंचायती राज को अधिक शक्तियाँ दी जाएं या ना दी जाएं, इस बात को जानने के लिए हम सर्वे विधि का ही प्रयोग में, सर्वेक्षण विधि का ही प्रयोग करते हैं। तो इस तरीके से जो सर्वेक्षण है ये भी हमें एक प्रदत्त इकट्ठा करने के लिए, अनुसंधान करने के लिए एक बहुत अच्छा मेथड है हमारे पास, बहुत अच्छी विधि है जिसको हम काफ़ी ज़्यादा पॉपुलेशन के लिए भी प्रयोग में ला सकते हैं।
सर्वेक्षण अनुसंधान की सूची करने के लिए इसकी कौन कौन सी हमारे पास विधियाँ हैं, यानी सर्वेक्षण अनुसंधान सर्वे हम किस किस विधि के द्वारा कर सकते हैं। अब देखिएगा इसमें जो डिफरेंट मेथड्स हैं, सबसे पहला है व्यक्तिक साक्षात्कार यानी पर्सनल इंटरव्यू। लोगों से सूचना प्राप्त करने के लिए साक्षात्कार किया जाता है, यानी आमने सामने बैठकर साक्षात्कारकर्ता प्रश्न पूछता है और जो साक्षात्कार कर रहा है वो उसके उत्तर देता है, उसके आधार पर निष्कर्ष निकाला जा सकता है। दो या दो से अधिक व्यक्ति भी एक समय में इंटरव्यू के अंदर भाग ले सकते हैं, साक्षात्कार में भाग ले सकते हैं। कभी ऐसा भी होता है कि एक समूह ही दूसरे समूह का साक्षात्कार करता है। तो होता क्या है, जिस समस्या को हम जानना चाहते हैं केवल उसी से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। उसके बाद आता है हमारे पास साक्षात्कार के प्रकार यानी टाइप्स ऑफ इंटरव्यू। एक होता है स्ट्रक्चर्ड, जिसको हम संरचित कहते हैं। जो संरचित साक्षात्कार है, और दूसरा है स्टैंडर्डाइज्ड साक्षात्कार, और जिसको हम असंरचित या अनस्ट्रक्चर्ड अमानीकृत साक्षात्कार कहते हैं। तो देखिएगा कि जो स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू है उसके अंदर इंटरव्यूअर पहले ही प्रश्न डिसाइड करता है, और कई बार तो ऐसा भी होता है कि उसके जो उत्तर हैं वो भी पहले ही डिसाइडेड होते हैं। लेकिन जो अनस्ट्रक्चर्ड होता है उसके अंदर कोई क्रम नहीं होता, प्रश्न का कोई क्रम नहीं होता। लेकिन पहले जो स्ट्रक्चर्ड है उसके अंदर प्रश्नकर्ता को प्रश्नों का क्रम बदलने की स्वतंत्रता नहीं है, लेकिन जो अनस्ट्रक्चर्ड है उसके अंदर इंटरव्यूअर को प्रश्नों की का क्रम बदलने की भी है, उसकी भाषा भी बदलने के की उसको स्वतंत्रता होती है। तो इस प्रकार से जो हमारे पास साक्षात्कारकर्ता को प्रश्नों की शब्दावली में तथा उनसे पूछे जाने वाले क्रम में कोई परिवर्तन करने की स्वतंत्रता नहीं होती, लेकिन कतिपय दशाओं में यानी इन सम केसेस इन प्रश्नों की प्रतिक्रियाओं को बदला भी जा सकता है। तो ये था, जैसा मैंने आपको बताया कि जो उत्तर हैं यानी उसके अंदर क्लोज एंडेड क्वेश्चंस होते हैं। यहाँ पर जो साक्षात्कार में जो भाग ले रहे हैं व्यक्ति, उसकी कोई भी पर्सनल कोई उसका भी उत्तर नहीं होता। उसमें क्या होता है, उसके अंदर मान लीजिए चॉइस दी जाती है, जैसे दहेज प्रथा अच्छी है, आप उसके लिए सहमत करते हैं, बहुत अधिक सहमत करते हैं, सहमत करते हैं, नहीं करते हैं, बहुत अधिक नहीं करते, एक स्केल बनी हुई होती है जिसको हम रेटिंग स्केल कहते हैं। तो यहाँ पर जो साक्षात्कार में भाग ले रहा है उसके पास कोई ऑप्शन नहीं होती, उसको उत्तर उसी के अनुसार देने होते हैं। लेकिन जो अनस्ट्रक्चर्ड है उसके अंदर जो साक्षात्कार है, कोई भी प्रश्न पूछ सकता है और उसका उत्तर भी वो अपने अनुसार दे सकता है। तो इस तरीके से इसमें अंतर होता है दोनों के अंदर, स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू में भी और अनस्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू के अंदर भी। उसके बाद आता है हमारे पास प्रतिभागियों की संयुक्तियाँ, combinations of participants in an interview situation. फिर साहब मैंने आपको पूर्व में भी बताया, व्यक्ति से एक व्यक्ति, साक्षात्कारकर्ता किसी भी एक व्यक्ति से प्रश्न करता है समस्या से उससे संबंधित। दूसरा हो सकता है एक ही व्यक्ति समूह से साक्षात्कार करता है, यानी कि पूरा समूह साक्षात्कार में भाग लेता है। और ऐसा भी होता है कि एक समूह एक व्यक्ति से साक्षात्कार करता है। तो इस तरीके से हम ये देखते हैं कि तीन प्रकार से हम साक्षात्कार कर किया जा सकता है, साक्षात्कारकर्ता कर सकता है। उसके बाद है साक्षात्कार करना एक कौशल है, इसके लिए बड़ी ट्रेनिंग की भी ज़रूरत होती है और साक्षात्कार जो है बहुत भी ज़्यादा अभ्यास के बाद इंसान एक बहुत अच्छे प्रकार से साक्षात्कार कर सकता है। साक्षात्कार की उपयुक्तता है एक, यहाँ पर हम सूचनाओं को बड़ी गहराई से जान सकते हैं, किसी व्यक्ति को हम बड़े बहुत ही गहराई से उसको समझ सकते हैं। परिस्थिति के अनुसार इसको लचीला और अनुकूलित बनाया जा सकता है। बच्चों तथा अशिक्षित जो व्यक्ति हैं, यानी बच्चे जिसको लैंग्वेज बहुत ज़्यादा डेवलप नहीं होती, बच्चे भाषा नहीं आती या अशिक्षित है उसको भी भाषा बहुत अधिक नहीं आती, तो उनके बारे में भी हम आपस में आमने सामने बैठकर हम उसके बारे में भी सूचना प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन साक्षात्कार की कुछ सीमाएं भी हैं। एक तो इसमें समय बहुत अधिक लगता है, यानी टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। दूसरा, इसमें लागत भी बहुत अधिक है, यानी कोई ये कॉस्ट इफेक्टिव नहीं है, खर्चा बहुत अधिक होता है, पैसा बहुत अधिक लग, लगता है। उसके बाद जो साक्षात्कार है, लेकिन फिर भी ये एक प्रभावी विधि है, कॉस्ट इफेक्टिव नहीं है लेकिन फिर भी एक प्रभावी विधि है किसी सूचना को एकत्रित करने के लिए। इस भाग में हमने बहुत महत्वपूर्ण मनोवैज्ञानिक अनुसंधान की विधियों पर चर्चा की है। तीसरे भाग में हम इन्हीं विधियों के बारे में और चर्चा करेंगे और उसके साथ साथ एक बहुत महत्वपूर्ण भाग है अनुसंधान में नैतिक मुद्दे। ये भी एक बहुत इम्पोर्टेंट है, ये हम तीसरे भाग में अध्ययन करेंगे। नमस्कार।